Sahara के निवेशकों के पैसे वापस करने के लिए Sahara refund portal को गृह मंत्री अमित शाह ने आज लॉन्च कर दिया है। अब सभी को Sahara refund portal के जरिए कैसे भुगतान मिलेगा, इसके बारे में आगे पूरी जानकारी।
उच्चतम न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश जस्टिस आर सुभाष रेड्डी जी से कि वे सभा को संबोधित करें।
Morning to everybody. Honorable Minister for Home and Cooperation, Sri Amit Shah ji.
इन्हीं रिटायर्ड जज के नेतृत्व में Sahara का सबको रिफंड भुगतान पूरी पारदर्शिता से मिलेगा।
Here today for the reason.
पूर्व जस्टिस ने अंग्रेजी में कहा, हम आज भुगतान के लिए प्रतिबद्ध हैं और नियमित और निष्पक्ष भुगतान के लिए सबकी गाढ़ी कमाई वापस कराने के लिए उपलब्ध है, ताकि पारदर्शी तरीके से एक छोटे से वर्कर से लेके बड़े तक हर किसी का पूरी नियमावली से भुगतान हो। आगे आपको भुगतान प्रक्रिया कारिता यानी Sahara रिफंड खाते का पोर्टल लॉन्च करते हुए पूरी जानकारी दी जा रही किस तरीके से भुगतान मिलेगा। Sahara समूह की सहकारी समितियों के जमाकर्ताओं की वैध जमा राशि के भुगतान संबंधी शिकायतों के समाधान के लिए सहकारिता मंत्रालय के आवेदन पर भारत के माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने उनतीस मार्च 2023 को सहकारिता मंत्रालय को आदेश दिया और 5000 की राशि ट्रांसफर की। इसके तहत माननीय सर्वोच्च न्यायालय Sahara समूह की सहकारी समितियों के वास्तविक जमाकर्ताओं के वैध देहों के भुगतान के लिए Sahara सेवी रिफंड खाते से 5000 करोड़ की सहकारी समितियों के केंद्रीय रजिस्टर्स यानी CRC को हस्तांतरित किए जाने का आदेश दिया, जिसके बाद से ये कार्रवाई रिफंड की प्रक्रिया शुरू हुई है। इसमें आपको भुगतान के लिए Sahara India credit cooperative society limited पहली, Sahara universal multipurpose society limited, उसके बाद हमारा India credit cooperative society limited, multi stars multipurpose cooperative society limited चार के निवेशकों का पैसा पह और इसके लिए आवेदन किया जा सकेगा। आवेदन की प्रक्रिया ऑनलाइन पोर्टल से है और कोई माध्यम से नहीं। रिफंड की पूरी प्रक्रिया डिजिटल उपयोगकर्ताओं की सुविधा अनुसार कुशल और पारदर्शी है, जिसके लिए आवश्यक जांच और संतुलन शामिल है, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके केवल वास्तविक जमाकर्ताओं की वैध राशि का ही भुगतान किया जाएगा, किसी भी प्रकार फ्रॉड का नहीं। इन समितियों के प्रमाणित जमाकर्ताओं से अनुरोध है कि वे सहकारिता मंत्रालय भारत सरकार की वेबसाइट HTTPS यानी कॉपरेशन gov.in के माध्यम से पोर्टल पर लॉगिन करें। हम आपको यहाँ पर वेबसाइट भी लिखकर देंगे, आप डिस्क्रिप्शन में भी पा सकते हैं। के माध्यम से ऑनलाइन ही आपको आवेदन करना है, ऑफलाइन कहीं भी कोई आवेदन नहीं करना है। सबसे पहले आवेदक को अपने आधार से जुड़ा मोबाइल नंबर, आधार से जुड़े बैंक खाता और ऑनलाइन जमा किए गए आवेदन को Sahara समूह की समितियों द्वारा 30 दिनों के अंदर सत्यापित किया जाएगा आपका कितना पैसा कहाँ जमा है। उसके बाद अगले पंद्रह दिनों के अंदर ऑनलाइन दावा भरने वालों को पैंतालीस दिन में एसएमएस और पोर्टल के माध्यम से सूचित किया जाएगा। फिर उनके खातों में पैसा जाने की प्रक्रिया शुरू होगी। सफल दावों के मामले में धन की उपलब्धता के अनुसार भुगतान संबंधी बैंक खाते में जमा कराया जाएगा। एक बार फिर से स्पष्ट किया गया है, केवल ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से ही भुगतान वैध होगा, बाकी अन्य माध्यम आपको किसी दलालों के झंझट में नहीं पड़ना है। रिफंड प्रक्रिया में सहायता के लिए चार वरिष्ठ विशेष अधिकारी भी नियुक्त किए गए हैं और एक नंबर भी जारी किया गया है। बताया गया है, रिफंड की पूरी प्रक्रिया माननीय सर्वोच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश जस्टिस आर सुभाष रेड्डी के पर्यवेक्षण एवं निगरानी में श्री गौरव अग्रवाल, एम के सैनी और अन्य सदस्यों के सामने शुरू होगी। मोड बटन दबाकर सहकारिता मंत्रालय के पोर्टल का उद्घाटन करते हुए गृह मंत्री अमित शाह और ये उद्घाटन हो गया। अब आप भुगतान के लिए आवेदन। Sahara रिफंड के लिए फार्म भरने से पहले याद रखें, जमाकर्ता जिन्होंने मार्च 2022 से पहले, 22 मार्च 2000 से पहले पैसा जमा किया था, वही भर सकते हैं आवेदन। और चार स्कीम है जिनमें Sahara credit cooperative society limited Lucknow, Sahara universal multipurpose society limited Bhopal, हमारा India credit cooperative society Kolkata. और उनतीस मार्च 2023 से पहले जिन्होंने stars multipurpose society limited Hyderabad में भी पैसा जमा किया है, ये लोग आवेदन के लिए वैध हैं और इनका पैसा 45 दिन में वापस आना है।
पंजीकरण के लिए आपके पास अपना आधार से जुड़ा मोबाइल नंबर और एक बैंक खाता नंबर आपके आधार से जुड़ा होना चाहिए। पंजीकरण शुरू करने के लिए कृपया रिफंड पोर्टल के होम पेज पर जाएं और जमाकर्ता पंजीकरण पर क्लिक करें। पंजीकरण पृष्ठ पर उल्लिखित विवरण सही ढंग से भरें।
बैंक और आधार में वेरीफाई कर लें, आपका जो विवरण भरा है उसी को भरें, अन्यथा दिक्कत आ सकती है। उसके बाद आगे की प्रक्रिया।
ओटीपी प्राप्त करें, प्राप्त ओटीपी दर्ज करें, सत्यापित ओटीपी पर क्लिक करें और एक बार ओटीपी सत्यापित हो जाने पर आप पोर्टल में पंजीकृत हो जाएंगे।
पंजीकरण हो जाने के बाद आपको अपना वेरीफाई डॉक्यूमेंट और सभी चीज़ों को चेक करना है, जो कि आधार के जरिए ऑटोमेटिक वहां पर आएगा। आपका बैंक नंबर भी केवल आपको चुनना है, जो इनकरेक्ट है उसे करेक्ट करें ताकि सही से सब कुछ हो।
पंजीकरण के बाद कृपया लॉगिन के अंतर्गत जमाकर्ता लॉगिन लिंक पर क्लिक करें। अपना आधार नंबर दर्ज करें। दावे को सत्यापित करने और संसाधित करने के लिए आधार में दिए गए अपने व्यक्तिगत विवरण का उपयोग करने के लिए अपनी सहमति दें। मैं सहमत हूँ बटन पर क्लिक करके अपनी सहमति देने से पहले शर्तों को ध्यान से पढ़ें।
आपको बताया जाएगा कि आपकी इन इन जानकारियों का उपयोग किया जा रहा है ताकि आप आगे फार्म भर सके और डिटेल को ऑटोमेटिक सबमिट कर सके। आपको ये ऑप्शन चुनना ही है।
आपका आधार विवरण आपको दिखाया जाएगा। इसके अतिरिक्त आधार सीडिंग की स्थिति और बैंक का नाम जहां आपको अपनी दावा राशि प्राप्त होगी भी आपको दिखाई जाएगी। इसके बाद जमा प्रमाण पत्र की प्रति सहित सभी विवरणों के साथ दावा अनुरोध फॉर्म भरें। सुनिश्चित करें कि आपके दावे पर कार्रवाई करने के लिए आपकी जमा संख्या और अन्य विवरण फोटो में स्पष्ट रूप से दिखाई दे रहे हैं।
अपलोड कॉपी स्वच्छ और स्पष्ट हो ताकि सही से नाम, पता सब चीज़ मिलान की जा सके, धूमिल गंदी ना हो, नहीं तो रिजेक्ट हो सकता है।
सभी सोसाइटियों में सभी दावा विवरणों को एक एक करके जोड़कर उन सभी जमाओं का विवरण दें जहां आपका बकाया है। यदि सभी सोसाइटियों में कुल रिफंड दावा राशि रुपए पचास हजार और इससे अधिक है तो कृपया अपना पैन नंबर दें।
अगर आपकी भुगतान राशि पचास हज़ार से ज़्यादा है या पचास हज़ार है तो आपको पैन कार्ड अनिवार्य देना ही होगा, इससे नीचे है तो कोई ज़रूरत नहीं।
एक बार जमा राशि के सभी विवरण दर्ज हो जाने के बाद सभी सोसाइटी में दावा किए गए डाटा को सत्यापित करें, क्योंकि दावा प्रपत्र जमा होने के बाद आप इसके पश्चात और आगे दावे नहीं जोड़ सकते हैं।
स्पष्ट शब्दों में नोट कर लें कि आपको सभी प्रकार के दावे जिनकी तिथि पूरी हो गई है आपको एक साथ करने हैं, अलग-अलग आप जोड़ घटा नहीं सकते हैं, इसलिए सभी एक साथ रखें तभी आवेदन करें।
सत्यापन के बाद दावा प्रपत्र डाउनलोड करें, अपनी नवीनतम फोटो चिपकाएं और फोटो के साथ साथ फॉर्म पर विधिवत हस्ताक्षर करें।
ने जिन जिन अकाउंट का दावा किया है उसका संबंधित एक प्रिंट आउट सामने आ जाएगा, उसमें आपको सिग्नेचर करके पुनः अपलोड करना है। जब आप उसे अपलोड कर देंगे उसके बाद आपका दावा सफलतापूर्वक हो जाएगा और आपके पास एक मैसेज आएगा।
दावा प्रपत्र अपलोड करें और जमा करें। दावा सफलतापूर्वक प्रस्तुत करने पर आपके पंजीकृत मोबाइल नंबर पर एसएमएस भेजा जाएगा।
आपने Sahara की जिन सोसाइटी का दावा किया है उन सोसाइटी का दावा Sahara द्वारा वेरीफाई किया जाएगा, उसके लिए तीस दिन का टाइम मिलेगा। फिर भुगतान के लिए तीस दिन जिस समय Sahara सोसाइटी का दावा वेरीफाई होकर सीआरसी के पास पहुंचेगा, आपके खाते में पंद्रह दिन के अंदर पैसा पहुंच जाएगा, यानी आपको पैसा मिलने में टोटल पैंतालीस दिन लगने हैं। खैर,
आपका दावा संबंधित Sahara सोसाइटी द्वारा 30 दिनों में सत्यापित किया जाएगा।
Sahara द्वारा दावा वेरीफाई करने के बाद ऑडिटर के पास जाएगा, वहां से वेरीफाई होकर कानूनी कार्रवाई शुरू होगी।
फिर ऑडिटर ओएसडी और crcs प्राधिकृत अधिकारी आपके दावे पर अगले 15 दिनों में कार्रवाई करेंगे। अनुमोदन होने पर
सब कुछ सही पाए जाने के बाद आपकी रिफंड राशि आपके आधार से जुड़े बैंक खाते में भेज दी जाएगी। उसके बाद भी आपको मैसेज मिलेगा।
रिफंड राशि उपलब्धता के आधार पर सीधे आपके आधार से जुड़े बैंक खाते में जमा की जाएगी।
पूरी प्रक्रिया को हमने स्पष्ट शब्दों में आपके सामने रखा है। आगे हम भुगतान भरते हुए आपके सामने वीडियो लाएंगे और कई आधिकारिक जानकारियां। Sahara से जुड़े अपडेट के लिए आप चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करें या अगर आपके कोई प्रश्न है तो नीचे जरूर करें, आपको हर चीज़ का उत्तर।